Hello and अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to another video. कैसे हैं सब लोग? After the upgradation of Gaddafi Stadium Lahore, जिसका काम टेंथ जून से शुरू हुआ था, 15 जुलाई स्कोप ऑफ वर्क में लास्ट डेट मेंशन थी, जिसमें demolition of main pavilion की building की and left right removing of steel roof from Imran Khan and Fazal Mahmood enclosure शामिल था, जो कि एफ डब्ल्यू ओ वालों ने कर लिया almost. As you all know, हम आपको back to back exclusive update करते हैं। Now after Gaddafi Stadium Lahore, NationalBankStadiumKarachi में भी प्रॉपर अपग्रेडेशन का आगाज़ कर दिया गया है। इससे पहले मैंने आपके साथ पॉसिबल अपग्रेडेशन प्लान्स की वीडियोस भी शेयर की, लेकिन अब प्रॉपरली आप कह सकते हैं कि karachi stadium में भी अपग्रेडेशन का काम शुरू हो चुका है। फार एंड पे जो आपको सामने स्कोर बोर्ड दिख रहा है, यहाँ पे दो एनक्लोजर डिमोलिश करके एक building बनाई जाएगी, जिस तरह से इस साइड पे पवेलियन है। एंड इसके लिए सामने जो आपको स्कोर बोर्ड दिख रहा है, इसके फ्रंट से एक ग्रिल भी रिमूव कर दी गई है। बोरिंग का काम भी शुरू हो गया है, लेबर्स वर्कर्स ने यहाँ पे काम शुरू कर दिया है। एंड हाल ही में चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने NationalStadiumKarachi का भी दौरा किया था, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी, अपग्रेडेशन के हवाले से कुछ पॉइंट्स भी दिए थे, कुछ क्वेश्चन उनसे किए गए थे, उसका जवाब भी दिया था, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। तो इस वीडियो में karachi stadium का भी Upgradation Plan आपके साथ शेयर कर देते हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। जिस तरह LAHORE का हमने आपको बैक टू बैक अपडेट किया था, कोशिश करेंगे कि कराची की भी इस तरह से वीडियोस आती रहे। बस आप वीडियो को लाइक कर दिया करें, अगर कोई आपकी राय हो तो कमेंट सेक्शन में शेयर कर दिया करें। बस आप एंड तक जुड़े रहिए ताकि आपको सारी अपडेट मिल जाए। साथ साथ आपको पता है कि चैंपियंस ट्रॉफी के शेड्यूल के हवाले से भी अच्छी खबरें सुनने को मिल रही हैं, खासतौर पर इंडिया का Pakistan के विजिट को लेकर। बाकी के तो जितनी भी कंट्रीज़ हैं उन्होंने आईसीसी का शेड्यूल जो Pakistan ने सेंड किया था पीसीबी ने आईसीसी को कि ये हमारा इनिशियल शेड्यूल है चैंपियंस ट्रॉफी का, जिसमें 19 फरवरी से शुरू किया गया है चैंपियंस ट्रॉफी को एंड नाइन्थ मार्च को फिनिश किया है। अब सुनने में आ रहा है कि जो टेंथ मार्च लास्ट एक और डे ऐड कर दिया है फाइनल के लिए एज अ रिजर्व डे। इसके अलावा ये खबर निकल के आ रही है कि Pakistan, India, New Zealand and Bangladesh ये चार टीमें ग्रुप ए में रखी गई हैं, जबकि ग्रुप बी में Afghanistan, South Africa, England and Australia ये चार टीमें हैं। जो चैंपियंस ट्रॉफी का इनिशियल शेड्यूल पीसीबी ने तैयार किया था, जो आईसीसी को सेंड किया था, वो आईसीसी ने बगैर किसी तहफ़्फ़ुज़ात के या कोई नुक्स निकालने के वो अप्रूव कर दिया था, सब कंट्रीज़ क्रिकेट बोर्ड को सेंड कर दिया था। एंड सुनने में आ रहा है कि सब क्रिकेट बोर्ड्स ने, सब कंट्रीज़ ने अप्रूव भी कर दिया सिवाय इंडिया के। लेकिन इंडिया के हवाले से भी अच्छी खबरें निकल के आ रही हैं। ऑलरेडी आपने एक स्टेटमेंट जय शाह की तरफ से भी सुन ली होगी कि Virat Kohli and Rohit Sharma Champions Trophy 2025 खेलेंगे, तो इसका मतलब यह है कि इंडिया पार्टिसिपेट करेगा चैंपियंस ट्रॉफी में, ये तो कंफर्म हो गया। एंड इसके अलावा आज इंडियन मीडिया की तरफ से भी ये न्यूज़ निकल के आ रही है, खबरें आ रही हैं कि एक मार्च को Pakistan वर्सेस इंडिया का मैच आ रहा है। एंड इंडिया के सारे मैचेस, ये तो पहले भी बता दिया गया था कि Gaddafi Stadium Lahore में रखे गए हैं ड्यू टू सिक्योरिटी कंसर्न, ताकि इधर उधर ट्रैवल करना ज़्यादा ना पड़े। अगर सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लेती है इंडिया तो फिर हो सकता है कि पिंडी या जो कराची का सेमीफाइनल है वो LAHORE शिफ्ट हो जाए, क्योंकि कराची ने तीन मैचेस होस्ट करने हैं। ओपनिंग मैच भी कराची होस्ट करेगा, सात मैचेस LAHORE ने एंड पांच मैचेस पिंडी ने, एक सेमीफाइनल पिंडी एंड एक कराची ने, जबकि फाइनल LAHORE ने होस्ट करना है, ओपनिंग मैच भी कराची ने होस्ट करना है। और या फिर मे भी पॉसिबल हो सकता है कि सेमीफाइनल के लिए इंडिया को पिंडी वाले सेमीफाइनल में ट्रैवल करना पड़े, बट let's see, उसका भी शेड्यूल आता है, इंडिया कंफर्म करता है तो ही आगे कुछ हो सकेगा, क्योंकि किसी भी आईसीसी इवेंट, चाहे वो टी ट्वेंटी हो, वर्ल्ड कप हो, फिफ्टी ओवर्स का चैंपियंस ट्रॉफी हो, तो उससे पहले इनिशियल शेड्यूल सब कंट्रीज क्रिकेट बोर्ड्स को सेंड किया जाता है। किसी को कोई तहफ़्फ़ुज़ात हो, शिकायत हो या कोई वेन्यू चेंज करना हो तो वो आईसीसी को बता देते हैं, आईसीसी पीसीबी से कॉन्टैक्ट कर लेते हैं, वो फिर शेड्यूल में रद्दबदल या चेंजेस वगैरह कर देता है। एंड इस बार ख़ास तौर पर Pakistan और इंडिया का ट्रैवल करने का मसला है तो आपको पता है कि सब टीमें Pakistan आई हुई हैं, उनको कोई इशू नहीं है। ए सी सी एशिया कप भी होस्ट कर लिया हाइब्रिड मॉडल के थ्रू Pakistan ने, तो अब आई सी सी का इवेंट होस्ट करना ही है तो इंडिया को आना ही होगा Pakistan. एंड GOOD NEWS निकल के आ रही हैं, आने वाले टाइम में आपको अपडेट करते रहेंगे। तो ये चैंपियंस ट्रॉफी का अपडेट हो गया। लास्ट टाइम मेरे ख्याल में 2008 में इंडिया की टीम Pakistan आई थी कोई इंटरनेशनल क्रिकेट खेलने के लिए, उसके बाद फिर इंडिया की टीम आई नहीं, वो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी एंड वो सारे मामला जो हो गए थे। बाकी ये सिक्योरिटी सिक्योरिटी का कोई इशू नहीं है, आईसीसी ने अप्रूव कर दिया है, तमाम तरह टीमें आ गई हैं, इवन टेस्ट क्रिकेट तक होस्ट हो गई है। अभी भी National Stadium Karachi साइड पे Pakistan क्रिकेट टीम के कैंप शैम्प वगैरह लगे हुए हैं। वुमेंस क्रिकेट टीम जो एशिया कप में पार्टिसिपेट कर रही है वो भी चली जाएगी। एंड इसके अलावा जो मेंस क्रिकेट टीम की टीमें हैं वो बाहर ओवल ग्राउंड, ट्रेनिंग ग्राउंड जो है कराची में एंड यहाँ पे भी प्रैक्टिस सेशन कर रही है। अभी आगे अगस्त में बांग्लादेश की टीम Pakistan आ रही है, फिर इंग्लैंड की टीम आ रही है, तो टीमें सब आ रही हैं, कोई सिक्योरिटी का इशू नहीं है। बस वो इंडिया ने एमी सिक्योरिटी का बहाना उठाया हुआ है। खैर मैं Upgradation PLAN भी आपको बता देता हूँ कराची का। ये जो मेन पवेलियन की बिल्डिंग है इसमें रेनोवेशन वगैरह होगी, यहाँ पे कोई तोड़ फोड़ नहीं होने वाली। इसमें इन साइड जो फैसिलिटीज़ हैं वो अपग्रेड होंगी प्लेयर्स के लिए, ख़ास तौर पे यहाँ पे ऊपर साइड पे वो मीडिया बॉक्स हुआ करता था, जर्नलिस्ट वगैरह बैठते थे, तो वो अपोजिट साइड पे शिफ्ट हो जाएंगे। इस तरह की एक बिल्डिंग इसके सामने फार एंड पवेलियन पे भी आ जाएगी। हाँ ये है कि इस पवेलियन के लेफ्ट एंड राइट साइड पे आपको hospitality boxes दिख रहे होंगे, नज़र भी नहीं आते, वो पीछे रूफ साइड पे छुपे हुए हैं, बिल्कुल एंड पे 15 लेफ्ट पे 15 राइट पे हैं। तो इसकी व्यू को बेहतर बनाया जाएगा। भाई व्यू इनकी टॉप प्रायोरिटी है कराची साइड पे, क्योंकि जंगलों ने एंड रूफ ने जिस तरह से spectators का व्यू घेरा हुआ है, वो spectators कहते हैं हम आते हैं पिंजरे में बैठ जाते हैं, हम आते ही नहीं है कि देखने के लिए। तो spectators व्यू पे नो कॉम्प्रोमाइज़ है। ख़ास तौर पे जो ग्रिल है, पिंजरों वाली ग्रिल लगी हुई है, वो तो रिमूव होगी, एक तो सामने से हटा दी गई है, अब देखते हैं आगे किस तरह की ग्रिल लगती है, एटलीस्ट वो व्यू ख़राब ना हो। दूसरा जो रूफ इतनी नीचे लगा दी है, मेरे ख्याल में नेस्पाक वाले ने लगाई थी रूफ, थोड़ी सी ऊपर रख देते। मैंने पिछली वीडियो में आपके साथ एक राय भी शेयर की थी, आइडिया दिया था कि व्यू अगर बेहतर करना ही है तो फ्रंट पे जो रूफ के पिलर्स लगे हुए हैं सामने आपको दिख रहे हैं, इसको काट के एक्सटेंड कर दें, रूफ थोड़ा ऊंचाई में हो जाएगा तो आपका हाफ व्यू यहीं से ही बेहतर हो जाएगा। आप यहाँ से देखें अभी फ़िलहाल जो प्रेजेंट सिचुएशन है वो पिंजरों में बैक साइड पे चेयर्स तक नज़र नहीं आ रही, तो आप इमेजिन करें ऊपर से रूफ भी इतनी क्लोज बिल्कुल दड़बा बना दी है, इन साइड फैंस बैठते हैं तो ग्राउंड के साथ लगी हुई चेयर्स। वैसे तो जो इंटरनेशनली cricket stadiums या फुटबॉल स्टेडियम्स आपने देखे हैं कि जो स्टैंड्स हैं वो आउटफील्ड से काफ़ी ऊपर होते हैं ताकि सब जितने भी spectators हैं उनको क्लियर व्यू आए पिच का। यहाँ पे तो आउटफील्ड की सरफेस से ही नीचे वो चेयर्स फर्स्ट रो शुरू हो जाती है, तो क्या ही व्यू आना है, उनको ही नज़र नहीं आना, बैक वालों को क्या नज़र आएगा। ये मैंने ख़ास तौर पर इस वीडियो में हाईलाइट किया कि अब रेनोवेशन अपग्रेडेशन होने जा ही रही है तो व्यू अच्छा होना चाहिए। सबसे पहले तो ये ग्रिल रिमूव करिए, किस किस्म की ग्रिल लगी हुई है आप देखें, जैसे कैदियों को भी बैक साइड पे घेरा हो। फिर आप कहते हैं कराची के लोग मैचेस देखने नहीं आते, इस सिचुएशन में कैसे मैचेस देखने आएंगे? आप फिर पीछे साइड पे चेयर्स देखें एंड फिर इन जंगलों को देखें, इतनी ऊंचाई में जंगले हैं कि हाफ जो चेयर्स हैं आप देखो मिडिल तक उनको व्यू नज़र ही नहीं आना, बीच में जो थोड़ी बहुत चेयर्स हैं उनको थोड़ा बहुत नज़र आएगा, फिर वो ऊपर से फिर रूफ शुरू हो जाती है। तो hospitality boxes वाले जो बैक साइड पे hospitality boxes भी बनाए हुए हैं टॉप पे आप देखें तो उनको तो अंदर से ही कुछ नज़र ही नहीं आता। बाकी स्टैंड्स वगैरह लेफ्ट राइट पे डिमोलिश नहीं होंगे, यह है कि व्यू एक्सपीरियंस को अच्छा बनाया जाएगा। और अपोजिट साइड पे दो इंक्लोजर डिमोलिश होंगे जिसमें फार एंड पे पवेलियन आ जाना है। इसके अलावा होटल के हवाले से भी उनसे क्वेश्चन किया गया था प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि LAHORE में जो होटल था, जो फ्लैट्स बन रहे थे, वो पीसीबी ने बाय कर ली थी फोर बिलियन रुपीज़ की, तो वो अभी भी पीसीबी के अंडर ही है। और वो कह रहे थे कि कराची साइड पर भी कुछ ज़मीन थी, उस साइड पर भी होटल का बताया गया था, तो उस हवाले से चेयरमैन पीसीबी ने कहा था कि उस हवाले से भी अच्छी खबर आएगी, लेकिन फ़िलहाल तक उन्होंने कुछ बताया नहीं है कि कराची साइड पर होटल का क्या बना। और LAHORE साइड पर भी वो जो होटल का कि पीसीबी ने फोर बिलियन रुपीज़ की बाई की वो बिल्डिंग, वो फ्लैट्स, वो अभी होटल में कन्वर्ट किया ही नहीं गया, वो उसी तरह से पड़ी हुई है। मैंने आपको एक पिछली वीडियो में शेयर भी किया था और आपसे क्वेश्चन भी किया था कि क्या स्टिल वो जो LAHORE में बैक साइड पे आपको फ्लैट्स नज़र आ रहे होते हैं, जिस पे वो पीसीबी ने केस भी किया था कि यहाँ पे रेजिडेंशियल एरिया ना बनाया जाए सिक्योरिटी कंसर्न्स को लेकर, तो फिर पीसीबी ने वो उन ऑनर्स से वो बिल्डिंग बाय कर ली थी। एंड ये न्यूज़ भी चली थी, बड़े बड़े मीडिया चैनल ने भी शेयर किया था कि पास ही स्टेडियम के होटल आएगा तो पास ही प्लेयर्स आ सकेंगे, ईजी हो जाएगा। लेकिन फ़िलहाल उस पर काम हुआ नहीं है। और इस साइड पे भी कहा कि कराची साइड पे भी ज़मीन पीसीबी बाय करने का कुछ कहा कि खुशखबरी आएगी, लेकिन फ़िलहाल इस हवाले से कुछ कोई न्यूज़ आई नहीं है। इसके बाद अगला Upgradation PLAN जो एट जुलाई का टेंडर मेंशन किया हुआ मैंने आपके साथ पिछली वीडियोज़ में शेयर किया रिमूवल ऑफ फ्लड लाइट्स का, उसके बाद से मजीद प्रॉपर काम शुरू हो जाएगा। वो भी मेरे ख्याल में एफ डब्ल्यू ओ वालों को मिल जाएगा, वो रिमूवल ऑफ मतलब लाइटनिंग इलेक्ट्रिसिटी का भी काम करते हैं। एंड कराची के स्टेडियम के साथ साथ इसके बाहर साइड पर जो ट्रेनिंग ग्राउंड है, जिसे ओवल ग्राउंड कहा जाता है, वहाँ पर भी फिलहाल Pakistan क्रिकेट टीम प्रैक्टिस कर रही है। आपने देखा होगा फोम वोम बिछाए हुए थे, जो फील्डिंग के ड्रिल्स थी वो कर रही थी, तो उसमें वो फ्लड लाइट्स लग जाएंगी, मजीद भी रेनोवेशन उस साइड पे होंगी। सो ये भी Upgradation PLANS में शामिल है। इसके बाद अगले मरहले में यहाँ पे फिर न्यू फ्लड लाइट्स की इंस्टॉलेशन हो जाएगी और साथ ही साथ जो स्क्रीन ने पूरा एक स्टैंड घेरा हुआ है, जो मैं अक्सर वीडियोज़ में आपको दिखाया करता था, उसकी एडजस्टमेंट भी हो जाएगी, न्यू स्क्रीनें भी दस्तयाब होंगी वो तो तीनों स्टेडियम के लिए। पिंडी के हवाले से इस तरह कोई अपडेट आएगी या काम शुरू होगा प्रॉपर तो LAHORE एंड कराची का उसकी तरह उसका भी अपडेट कर देंगे। कराची साइड पे अब काम शुरू हो गया तो हमने प्रॉपर एक डिटेल वीडियो आपके साथ शेयर कर दी। मज़ीद भी बहुत सी खबरें बातें आ रही हैं, इन्फॉर्मेशन आ रही है, लोग शेयर कर रहे हैं कि ये भी अपग्रेड होगा वो भी अपग्रेड होगा, लेकिन उस पर मैं आपको अभी कंफर्म नहीं कर सकता। वो तो LAHORE साइड पे भी लोगों ने पाँच पाँच चार चार स्टैंड इंक्लूड कर दिया। अपोजिट साइड पे जो मीडिया बॉक्स की बिल्डिंग थी उसको भी लेफ्ट राइट साइड पे जो स्टैंड थे, कहा कि वहाँ पे भी डबल स्टैंड बन जाएंगे। पता नहीं क्या क्या शेयर किया हुआ है लोगों ने। इस तरह पिंडी के हवाले से भी फ्यूचर के अभी से ही प्लान शेयर किए हुए हैं, अभी कुछ हुआ नहीं है वहाँ पे, सो थोड़ा सा वेट कर लें। कहने का मकसद यह है कि जो जो चीज़ें होती जाएंगी वो आपके साथ शेयर करते जाएंगे। खैर बाकी यह है कि कराची के स्टेडियम में भी कुछ enclosures जो सामने अपोजिट साइड पे बिल्डिंग बनेगी उसके पास खाली है, वहाँ पे चेयर्स नहीं है, तो उस साइड पे भी चेयर्स आ जाएंगी। फिलहाल इतना नोट कर लें, बहुत सी चीज़ मैंने आपको बता दी है। मजीद Upgradation PLAN में कुछ शामिल होता है तो हम आपके साथ शेयर कर देंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। आप सोशल मीडिया हैंडल्स पे आगे फॉलो कर लें। तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।